नमस्ते। आज इस वीडियो में मैं आपसे momate नाम की दवाई के बारे में बात करने वाली हूँ। Momate cream, ऑइंटमेंट और लोशन तीनों फॉर्म्स में आती है और इसमें जो एक्टिव सॉल्ट है उसका नाम है मोमेटासोन फ्यूरोएट। मेरा नाम है Dr Ruchi Agarwal और मैं एक सीनियर कंसल्टेंट dermatologist हूँ। मैं सत्या एस्थेटिक्स में प्रैक्टिस करती हूँ और हमारी ब्रांचेस दिल्ली और गुड़गांव में हैं। तो चलिए मुद्दे की बात पर आते हैं। momate यानी कि मोमेटासोन फ्यूरोएट एक ऐसी दवाई है जिसके लिए ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप इसका प्रयोग बिल्कुल अपने आप ना करें। ये एक ऐसी दवाई है जिसको आप लगाएंगे तो आपको हो सकता है बहुत फ़ायदा अचानक दिखने लगे और आप सोचें कि मेरे को तो एक जादू की पुड़िया मिल गई है, परंतु अगर आप इसको लगाते रहोगे तो आपको धीरे-धीरे इसके side effects आपकी स्किन में डेवलप होते रहेंगे, परंतु वो side effects ऐसे होते हैं जो, जो ज़्यादातर लोग पहचान नहीं पाते और जब तक आप उसके side effects को पहचान पाते हो तब तक ऑलरेडी काफ़ी लेट हो चुका होता है। तो मोमेटासोन फ्यूरोएट एक स्टेरॉयड है एंड स्टेरॉइड्स चाहे खाने के हों या लगाने के हों, केवल केवल डॉक्टरी सलाह से और डॉक्टर के सुपरविजन में ही यूज़ करने चाहिए। momate एक मिड पोटेंसी स्टेरॉयड है। मिड पोटेंसी स्टेरॉयड का मतलब इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टेरॉइड्स भी हैं और इससे वीक स्टेरॉइड्स भी हैं। तो एज अ dermatologist जब मुझे किसी को अगर स्टेरॉयड प्रिस्क्राइब करना है तो मुझे देखना होता है कि मुझे बॉडी के किस एरिया में स्टेरॉयड प्रिस्क्राइब करना है, उसकी क्या कंडीशन है और कितनी सीरियस है वो कंडीशन, कितनी सिवियर है उसके symptoms. तो मैं पेशेंट को इन्फॉर्म करके कि देखिए आपकी परेशानी में मुझे स्टेरॉयड देना पड़ रहा है, पर आप इसको अपने आप यूज़ मत करते रहिएगा, इसको इतने दिन यूज़ करके हमें बंद करना है, ऐसे प्रॉपर गाइड करके उनको मैं स्टेरॉयड प्रिस्क्राइब करती हूँ। स्टेरॉइड्स का मिसयूज़ या अब्यूज़, जो सेल्फ यूज़ आप अपने आप जैसे वीडियोस देख के या किसी दोस्त के या केमिस्ट के कहने पे आप स्टेरॉयड की दवाइयों का मिसयूज़ बिल्कुल मत करें।
तो चलिए मैं बताती हूँ कि मोमेटासोन फ्यूरेट आपकी स्किन में कैसे काम करता है। बेसिकली स्टेरॉइड्स का जो मेन मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है वो एंटाई इन्फ्लेमेटरी होता है, मतलब ये आपकी स्किन में जो भी इन्फ्लेमेशन है उसको कम करते हैं। इन्फ्लेमेशन कम करने का मतलब है कि वहाँ पे redness, swelling और उनसे एसोसिएटेड जो भी symptoms हैं, चाहे वो itching हो या पेन हो, वो सब कम हो जाएंगे। तो आपको, अगर आपको कोई भी दाने हैं, rash है, तो आपको काफ़ी जल्दी आराम पड़ जाएगा। और जब ये इन्फ्लेमेशन कम हो रही होती है तो उस एरिया में आपकी स्किन की इम्यूनिटी भी कम हो रही होती है, मतलब वहाँ पे आपकी स्किन के इम्यून सेल्स जो किसी भी कारण से बढ़े हुए होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। पर अगर वो स्किन के इम्यून सेल्स बढ़े नहीं हुए हैं, नॉर्मल हैं, वो भी कम हो जाते हैं। तो यानी कि अगर आप इसको किसी रॉन्ग कंडीशन में लगा रहे हो तो आपके जो भी symptoms हैं वो दब जाएंगे, पर आपकी जो परेशानी है वो ठीक नहीं होगी एंड वो एक्चुअली लॉन्ग टर्म में आपका एक नासूर बन के रह सकती है। तो आ, कुछ स्टेरॉइड रिस्पॉन्सिव डर्मेटोसिस के बारे में बात करते हैं जिसमें स्टेरॉइड हमें प्रिस्क्राइब करने होते हैं, और ऐसी भी कंडीशंस के बारे में मैं आपको बताऊंगी जिसमें स्टेरॉइड बिल्कुल नहीं लगाने चाहिए। तो अगर आपको किसी भी तरह का eczema है, वो eczema एटोपिक dermatitis हो सकता है, सेबोरिक dermatitis हो सकता है, allergic contact dermatitis, irritant contact dermatitis, या इतने सारे अलग अलग तरह के और भी एक्जिमास हैं जिसमें हमें स्टेरॉइड कई बार प्रिस्क्राइब करने पड़ सकते हैं। उसके अलावा psoriasis, लाइकन प्लेनस, विटिलाइगो, इन सब बीमारियों में भी हम स्टेरॉइड्स प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। परंतु किस ड्यूरेशन के लिए कर रहे हैं, किस फ्रीक्वेंसी के लिए कर रहे हैं, कौन सा कर रहे हैं, यह सब एक dermatologist के डिस्क्रिप्शन पे होता है। एंड इनका प्रिस्क्रिप्शन जब भी हम पेशेंट को देते हैं उनको हम प्रॉपरली गाइड करते हैं कि आपको यह इस तरह से ही लगाना है, आप केवल इसी दवाई के ऊपर डिपेंडेंट ना रहें, आपको साथ में जो और भी अलग दवाइयाँ हैं उनका भी प्रयोग करना है, जिससे कि हम केवल स्टेरॉइड पे डिपेंडेंट ना हो जाएं। कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें स्टेरॉइड बिल्कुल नहीं यूज़ करना चाहिए, जैसे एक्ने, उसके अलावा कोई भी इन्फेक्शन है, fungal infection, viral infection, bacterial infection, फोड़े फुंसी, इन सब में हमें स्टेरॉइड प्रिस्क्राइब करना ही नहीं होता। In fact as a layman आप लोग नहीं पहचान पाओगे कि आपको फंगल इन्फेक्शन हुआ है या आपको कोई eczema हुआ है। तो बहुत सारे लोग जो स्किन के इन्फेक्शंस होते हैं उनको भी eczema या एलर्जी समझ के उसमें केमिस्ट से जाके पूछ लेते हैं, भैया मुझे खुजली हो रही है, मुझे दवाई दे दो। एंड uh, बहुत सारे केमिस्ट आपको कोई भी स्टेरॉयड की क्रीम पकड़ा सकते हैं, उनमें से momate भी एक हो सकती है। तो momate का प्रयोग जैसे मैं बार बार बता रही हूँ, केवल और केवल एक स्किन के डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन में ही करें, अपने आप ना करें, दोस्त से पूछ के ना करें, केमिस्ट की गाइडेंस पे ना करें। इनफैक्ट जनरल फिजिशियन जो हैं, जो एम बी बी एस डॉक्टर्स हैं या जो किसी और फील्ड के स्पेशलिस्ट हैं, उनके भी गाइडेंस पे आप स्किन के लगाने वाले स्टेरॉइड्स का प्रयोग ना ही करें तो बेस्ट रहता है। अब आप कहोगे कि ये डॉक्टर बता तो कुछ ज़्यादा रही नहीं है, डरा ज़्यादा रही हैं। तो मैं आपको इसलिए डरा रही हूँ क्योंकि steroid क्रीम्स के जो side effects हैं वो कई बार बहुत लेट आते हैं। तो मैं बताती हूँ क्या-क्या side effects हो सकते हैं किसी स्टेरॉयड का मिसयूज़ करने से, या इनफैक्ट इवन if कई बार होता है कि ऐसी कोई स्किन कंडीशंस हैं जिसमें हमें स्टेरॉयड देना ही पड़ता है, तो उन भी कंडीशंस में क्या side effects आपको हो सकते हैं steroid cream, यानी कि इस वक्त हम momate की बात कर रहे हैं, उसको लगाने से। स्टेरॉइड्स हमारी स्किन को पतला कर देते हैं लॉन्ग टर्म यूज़ में। तो अगर आप लॉन्ग टर्म में स्टेरॉइड लगा रहे हो तो आपकी स्किन में अट्रोफी हो जाती है, एपिडर्मिस और डर्मिस दोनों थिन आउट हो जाते हैं। इसके कारण आपकी स्किन में फाइन लाइंस और रिंकल्स जल्दी दिखने लगेंगे, आपकी स्किन नाजुक हो जाएगी और किसी भी तरह के हल्की सी रगड़ से वो छिल सकती है। अगर आप कुछ थोड़े से फोल्ड्स में लगा रहे हो, जैसे मान लो आप जांघों में लगा रहे हैं, तो वहाँ की स्किन में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच मार्क्स बन जाते हैं कई बार, और कई बार वो इतनी नाजुक हो जाती है। मेरे पास आते हैं ऐसे पेशेंट्स जो फंगल इन्फेक्शन के लिए स्टेरॉइड लगा रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता होता कि फंगल इन्फेक्शन एक ऐसी चीज़ है जिसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है। स्टेरॉइड लगा के वो अपनी बीमारी को लंबा खींच रहे हैं। परंतु अगर मान लो कोई पेशेंट लगा रहा है काफ़ी समय से, आप स्टेरॉइड को जांघों में या ऐसे किसी नाजुक एरिया में लगा रहे हैं स्किन के, तो वहाँ पे आपकी स्किन में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच मार्क्स भी बन जाते हैं। तो मतलब ये तो हुआ कि आपकी स्किन पतली हो जाएगी। पतली होने में वो fine lines, wrinkles, stretch marks और आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं वो प्रोमिनेंट हो सकती हैं, और आपकी स्किन में किसी भी तरह से अगर कोई भी रगड़ लगती है, एब्रेशन होता है, तो वो बहुत जल्दी छिल सकती है और वहाँ पे जख्म बन सकते हैं।
दूसरा है कि स्टेरॉयड हमारी स्किन की इम्यूनिटी को भी कम करते हैं। जब वो इन्फ्लेमेशन को कम कर रहे हैं तो साथ ही साथ इम्यूनिटी यानी कि रोगों से लड़ने की शक्ति को भी कम कर रहे हैं। तो आप जिस एरिया में स्टेरॉयड लगा रहे हो वहाँ पे आपकी स्किन में किसी और तरह का इन्फेक्शन जल्दी से हो सकता है। वो फोड़े फुंसी हो सकते हैं, वो फंगस हो सकता है, वो कोई और भी इन्फेक्शन हो सकता है। तो आपकी स्किन में इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तीसरा, ये आपकी स्किन में बालों की ग्रोथ को बढ़ा देता है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म तक स्टेरॉयड लगाते रहते हैं तो वहाँ पे आपके हेयर ग्रोथ इम्प्रूव हो जाती है, बढ़ जाती है। बट हम इसको हेयर ग्रोथ इम्प्रूव करने के लिए नहीं यूज़ करेंगे। मैं केवल ये बता रही हूँ कि ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं जो फेस पे किसी भी कारण से स्टेरॉयड अगर लगा रहे होते हैं, मान लो आप एक्ने के लिए स्टेरॉयड लगाते रहते हो या कुछ लोग गोरा होने के लिए भी स्टेरॉइड्स का यूज़ करते हैं, तो अगर आप ऐसे केस में अपने फेस पे स्टेरॉयड लगा रही हैं, स्पेशली अगर गर्ल्स इसको लगा रही हैं, तो वहाँ पे आपकी स्किन में काफ़ी ज़्यादा फाइन हेयर्स बढ़ जाते हैं। इसका एक साइड इफ़ेक्ट है स्किन का कलर लाइट करना। इस साइड इफ़ेक्ट के कारण भी बहुत सारे लोग इसको केवल गोरा होने के लिए यूज़ करने लगते हैं और अपने दोस्तों को भी बता देते हैं कि ये क्रीम लगा लो, बहुत अच्छी चमक आ जाती है। एंड अगर आप सच में दो तीन दिन इस क्रीम को लगाएंगे अपने फेस पे तो आपको लगेगा कि हाँ, ये बहुत अच्छी दवाई है, मेरी स्किन में चमक आ गई है, मेरी स्किन का कलर इम्प्रूव हो गया है, मेरी स्किन में जो दाने हो रहे थे वो बैठ गए हैं। तो इसीलिए मैंने शुरू में कहा कि ये दवाई एक जादू की पुड़िया की तरह काम करती है कि आपको लगता है कि बढ़िया नुस्खा मिल गया और ये तो मेरी हर चीज़ को ठीक कर देगी। परंतु क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट्स लेट आते हैं और जब वो आते हैं तो कई बार वो परमानेंट side effects होते हैं, इसीलिए ये कॉशन के लिए ये मैं वीडियो आपको बता रही हूँ, क्योंकि मैंने यूट्यूब पे और लोगों के वीडियोस देखे जो डॉक्टर्स नहीं हैं या फिर जो फार्मेसी की डिग्री लेके बैठे हैं या I don't know, बहुत लोग ऐसे अपने चैनल चला रहे हैं जिसमें वो दवाइयों के बारे में बता रहे हैं, बट वो आधी अधूरी इनकम्प्लीट नॉलेज या गलत इन्फॉर्मेशन पेशेंट्स को दे रहे हैं। तो that is why मैं चाहती हूँ कि आप अगर किसी दवाई को यूज़ करें तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी आपको पता होने चाहिए। एंड ऐसी बहुत सारी कंडीशंस हैं जिसमें वो आपको बोल रहे हैं कि आप एक्ने में भी लगा सकते हैं, आप फाइमोसिस में भी इस दवाई को लगा सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी कंडीशंस हैं जिसमें momate का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। And as a dermatologist with so much of experience I can tell कि आप अगर स्टेरॉयड का गलत इस्तेमाल करते हैं तो उसको छोड़ना एक बहुत लंबी प्रक्रिया बन जाती है। एंड कई बार हमारी स्किन में एक मेमोरी बन जाती है। एंड जैसे होता है ना एक चीज़ का एडिक्शन, तो स्टेरॉइड्स भी एडिक्टिव होते हैं कि आपको छोड़ना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए स्टेरॉइड्स का यूज़ आपको अपने आप नहीं करना है, जिसमें momate भी आती है। momate के अलावा बेटनोवेट, क्लॉप, टीनोवेट, फ्लूटीवेट, ऐसी बहुत सारी और स्टेरॉइड्स हैं जो आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना, स्किन के डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं यूज़ करना चाहिए। इसके अलावा जैसे मैं अभी बोल रही थी, स्टेरॉइड्स एडिक्शन भी कर देते हैं। तो जब आप स्टेरॉइड को छोड़ने की कोशिश करते हो, मान लो आपको समझ में आ गया कि अब मैं ये दवाई लगा रही हूँ तो ये आ, लगा रही हूँ तो फ़ायदा है, नहीं लगा रही हूँ तो मेरी परेशानी वापस बढ़ रही है, तो क्या मैं कुछ गलत तो नहीं कर रहा या कर रही। तो आप अगर इस दवाई को छोड़ने की कोशिश करते हैं तो ये दवाई आपको अपने आप से छोड़ने भी नहीं देती है आसानी से। अगर आप इसको पंद्रह बीस दिन या महीना भर लगातार लगा चुके हैं और एक दिन आप अचानक सोचो कि अब नहीं लगाऊंगा, तो आपकी स्किन इसको मांगेगी, आपकी स्किन में और ज़्यादा सिम्टम्स होंगे। मुझे बहुत खुजली हो रही है, मेरी स्किन लाल पड़ रही है, और आपने दो तीन दिन नहीं लगाई तो आपको लगेगा मेरी स्किन काली पड़ रही है, या मेरी स्किन में मतलब एक तरह से तलब उठ रही है अंदर से कि जलन हो रही है या खारिश हो रही है या बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो गई है। तो एक तरह से स्किन में एडिक्शन हो जाता है। तो इसको छोड़ने का भी एक आ, एक प्रक्रिया होती है। तो जब हम भी एज dermatologist जिन इंडिकेशंस में हमें momate देना होता है, कोई भी स्टेरॉइड देना होता है, तो हम पेशेंट्स को गाइड करते हैं कि आप इतने दिन रोज़ लगाएंगे, फिर उसके बाद आप इसको इतने दिन ऑल्टरनेट डे लगाएंगे, फिर इसको हफ्ते में दो बार लगाएंगे। मतलब एक टेपर करके इसको छोड़ना होता है, चाहे खाने के स्टेरॉइड हों या लगाने के स्टेरॉइड हों। अगर लंबे समय तक आप उनको यूज़ कर चुके हैं तो उनको आप अचानक एक दिन नहीं छोड़ सकते। एंड छोड़ते वक्त आपको बहुत सारा और सपोर्ट भी चाहिए होता है। आ, लगाने के स्टेरॉइड में अगर आप छोड़ रहे हैं तो आपको खूब सारा मॉइस्चराइज़र लगाना होता है। कुछ टाइम के लिए आपको जो भी symptoms आ रहे हैं, जैसे दाने हो सकते हैं, itching हो सकती है, तो उसके लिए हमें और भी कुछ ओरल मेडिसिन्स का सपोर्ट आपको देना पड़ सकता है। तो इसीलिए एक प्रोसेस होता है अगर हमें स्टेरॉइड्स के एडिक्शन से पेशेंट को बाहर लाना है। तो ऑल इन ऑल मेरा यह वीडियो बनाने का पर्पज़ यही है कि momate cream डेफिनेटली एक बहुत अच्छी दवा है, एक बहुत अच्छी steroid cream है। इनफैक्ट अगर steroid क्रीम्स में मैं देखूं तो आ, मेरे प्रिस्क्रिप्शन में momate काफ़ी हाई रहता है, परंतु यह एक ऐसी दवाई है जिसको डॉक्टर की सलाह के बिना आपको नहीं यूज़ करना है। और एक बार आपने अगर डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन ले लिया तो इसका मतलब है आपको हरी झंडी नहीं मिल गई है कि आप इसको लगाते रहोगे, आपको फॉलो अप भी करना चाहिए इसके लिए। तो I hope इस वीडियो से आपको momate के बारे में जो बेसिक जानकारी चाहिए थी वो मिल गई होगी। आपको कोई क्वेश्चंस हैं तो आप पूछ सकते हो। बेसिकली ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में हम बात करें तो वो एंडलेस हो जाता है, बट जो पर्पस था मेरा कि इसका आपको सेल्फ यूज़ नहीं करना है, इसके side effects आपको बहुत लेट समझ में आएंगे और जब वो आएंगे तो वो परमानेंट भी हो चुके हो, हो, हो सकते हैं। तो इसीलिए इस दवाई को मैं आपको अपने आप यूज़ करने के लिए बिल्कुल भी एडवाइस नहीं करूँगी। So thank you for watching this video and हम अपने इस चैनल पे इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाते रहते हैं और आप हमारे इस चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। And till we meet next time, keep saying to yourself that I love myself.